तेरे माथे पे ये आंचल बहुत ही खूब है, लेकिन तू इस आंचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था। Majaz. Majaz Urdu Shairi के कीट्स हैं। Majaz को Urdu Shairi में शायर रूमा भी कहते हैं। Majaz शराबी थे, Majaz बहुत खूबसूरत थे। Majaz आज भी ए एम यू की सारी लड़कियों के दिल की धड़कन है। Majaz के बारे में और तो मैं कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन हाँ, ये उस दौर के लोग थे जो तरक्की पसंद ख़याल के जो थे, जो पहली सफ़ में फ़र्स्ट रो ऑफ तरक्की पसंद लोग जो आए थे, फैज़ के साथ साथ शाना बशाना जुड़े थे। बहुत सेंसिटिव थे और बहुत खूबसूरत Shairi लिखते थे। उन्होंने कभी कोई इस तरह से कोई परचम लहराने की कोशिश नहीं की कि मैं झंडे नारेबाजी कर रहा हूँ और you know झंडे गाड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन हाँ, आसपास के जो हालात थे उनसे वो बहुत ही ज़्यादा you know मुतासिर थे। शायद इस वजह से वो जो लिखते थे वो आज भी इतना रेलेवेंट है और आज भी उतना ही ज़्यादा हम लोगों को छू जाता है, आज हमारी जनरेशन को भी। Uh, बहुत यंग उम्र में वो फौत हो गए, I think was around forty five और समथिंग। लेकिन जो भी लिखा है आज भी लगता है वो शायद हमारे लिए लिखा है। उनकी एक तरक्की पसंद Nazm जो मुझे बहुत अच्छी लगती है वो मैं आपके सामने पेश करना चाहती हूँ। उसका उन्वान है Naujwaan Khatoon से। हिजाब फितना परवर अब उठा लेती तो अच्छा था, हिजाब फितना परवर अब उठा लेती तो अच्छा था, खुद अपने हुस्न को पर्दा बना लेती तो अच्छा था। तेरी नीची नज़र खुद तेरी इस्मत की मुहाफ़िज़ है, तेरी नीची नज़र खुद अपनी इस्मत की मुहाफ़िज़ है, तू इस नश्तर की तेज़ी आज़मा लेती तो अच्छा था। दिले मजरूह को मजरूह तर करने से क्या हासिल, दिल घायल है उसे और घायल करने से क्या हासिल, दिले मजरूह को मजरूह तर करने से क्या हासिल, तू आंसू पोंछ कर अब मुस्कुरा लेती तो अच्छा था। तेरे माथे का टीका मर्द की किस्मत का तारा है, तेरे माथे का टीका मर्द की किस्मत का तारा है, अगर तू साज़ बेदारी उठा लेती तो अच्छा था।
तेरे माथे पे ये आंचल बहुत ही खूब है लेकिन, तेरे माथे पे ये आंचल बहुत ही खूब है लेकिन, तू इस आंचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था।